हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दिव्या और स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक। पर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं मेकअप। तो सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी ब्लू हेवन का रोज़ वाटर। फिर मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज कर लूँगी बायोटिक के मॉइस्चराइज़र से। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है और बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। ये हमारे स्किन को अच्छे से नरिश कर देता है, तो इसे मैं अप्लाई कर लूँगी। हो गई है हमारी स्किन मॉइस्चराइज। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी लिप बाम ब्लू हेवन का। लिप्स को भी मॉइस्चराइज करना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी ब्लू हेवन का फाउंडेशन। ये फाउंडेशन स्टिक है, ये बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है और इसकी कवरेज भी बहुत अच्छी है। इसका डिटेल में रिव्यू मेरे चैनल पे है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। फिर मैं यूज़ करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर। ये डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर है और इसे मैं अच्छे से अपना फाउंडेशन ब्लेंड कर लूँगी। ये बहुत ही अच्छा ब्लेंडर है, ब्लू हेवन का ही है ये। फिर मैं यूज़ करूँगी कंसीलर। ये NY bae का कंसीलर है, बहुत ही अफोर्डेबल है, अंडर हंड्रेड रुपीज़ ये आपको मिल जाएगा। और ये हमारे अंडर आइज़ एरिया और जिधर जिधर मुझे लग रहा है कि मुझे स्पॉट्स हैं उधर मैं अप्लाई कर लूँगी और इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। फिर मैं कंसीलर को सेट करने के लिए यूज़ करूँगी ब्लू हेवन की लूज़ पाउडर। ये बहुत ही अच्छी लूज़ पाउडर है और इसका भी कवरेज बहुत अच्छा है और इससे मेकअप हमारा पैची नहीं लगता। तो विंटर में हमें कॉम्पैक्ट के अलावा लूज़ पाउडर यूज़ करनी चाहिए। इसके बाद मैं आईब्रोज फिल करूँगी ए डी एस के आईब्रो पेंसिल से। ए डी एस के प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे होते हैं, अफोर्डेबल होते हैं। इसके बाद मैं हिलरी रोडा का आई शेडो पैलेट लूँगी और इसमें जो मेरे स्किन टोन से मैचिंग कलर है उससे मैं अपने आईलिड को प्राइम कर लूँगी। आप देख सकते हो डिफरेंस। फिर मैं यूज़ करूँगी लाइट ब्राउन शेड और अपने इसे क्रीज एरिया पे अप्लाई कर लूँगी। जो एक्सेस प्रोडक्ट है वो मैंने टैप करके रिमूव कर लिया है और फिर बाद में अप्लाई करूँगी और हम धीरे-धीरे करके ये कलर बिल्ड करेंगे। फिर मैं लूँगी जैकलिन हिल की मॉर्फे पैलेट। इसमें जो ये ब्लैक कलर है वो मैं यूज़ करूँगी और अपने आईलिड पे अप्लाई करूँगी। अच्छे से ब्लेंड करूँगी मैं। फिर मैं वही ब्लैक कलर अपने आईलिड के सेंटर में अपने फिंगर टिप से अप्लाई करूँगी, कुछ इस तरीके से। फिर मैं ये ब्रश लूँगी और जो डार्क ब्राउन कलर है उसे अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई करूँगी। तो ये हो गए हैं मेरे दोनों आइज़ डन।
इसके बाद मैं गोल्डन कलर लूँगी ये और अपने इनर कॉर्नर में अप्लाई करूँगी अपने फिंगर से, इससे आंखें बड़ी दिखती है। फिर मैं यूज़ करूँगी आईलाइनर Blue Heaven का और अच्छे से आईलाइनर अप्लाई करूँगी, विंग आईलाइनर अप्लाई करूँगी मैं। फिर मैं लैशेज को कोट करने के लिए यूज़ करूँगी Blue Heaven का मस्करा। ये बहुत ही अच्छा और अफोर्डेबल मस्करा है। फिर मैं यूज़ करूँगी Blue Heaven का शिमरी ब्लश, ये मैंने थोड़ा सा ही अप्लाई किया है। इसके बाद ये जो लाइट शिमरी शेड है पिंकिश, इसे मैं एज ए हाइलाइटर अप्लाई करूँगी और ये बहुत अच्छे से काम कर सकता है। ये एक आपके लिए टिप है, आई शेडो पैलेट में से आप ऐसा कलर यूज़ करके हाईलाइट कर सकते हो आपके फेस को। तो ये हो गया मेरा फेस हाईलाइट, बहुत ही प्यारा लग रहा है। फिर मैं ये जो डार्क ब्राउन कलर है इसे एज अ कंटूर यूज़ करूँगी। ये करने से हमारा फेस स्लिम लगता है और बहुत ही अच्छा शेप आ जाता है, हमारा फेस डिफाइन हो जाता है। तो इसे मैंने अप्लाई कर लिया है। इसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई शार्प लाइन ना दिखे। नोज़ को भी कंटूर कर लूँगी मैं हल्का सा। फिर मैं यूज़ करूँगी लिप लाइनर और इसे अपने लिप्स को अच्छे से आउटलाइन कर लूँगी और इसी से ही मैं अपने लिप को फिल कर लूँगी कुछ इस तरीके से। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ Blue Heaven की lipstick in the shade plum desire. ये बहुत ही अच्छी लिपस्टिक है न्यूड कलर की। तो ये हो गया है मेरा लुक कंप्लीट। अभी मैं आपके साथ मेरा फाइनल लुक शेयर करती हूँ। अगर ये वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो पूरा देखना।